आप सभी को हिंदू नववर्ष और चैत्र नवरात्रि की बहुत बहुत ढेर सारी शुभकामनाएँ। माता रानी हम सब पर अपना आशीर्वाद ऐसे ही बनाए रखें। आज मैं लेकर आई हूँ व्रत की रेसिपी sabudana ki kheer. बहुत सिंपल तरीका है, चलिए बनाते हैं। यहाँ पे मैंने कढ़ाई में दो चम्मच देसी घी डाल के गरम कर लिया है। अब इसमें हम अपने कुछ dry fruits डालेंगे। मैंने यहाँ पे काजू, बादाम और किशमिश लिया हुआ है। पाँच से छः काजू हैं, सेम क्वांटिटी में बादाम है और चार पाँच किशमिश ली हुई थी फाइन चॉप करके। इन्हें रेड होने तक भूनना है, ब्राउन नहीं करना है। फिर निकाल लेंगे और उसी बचे हुए घी में हम बाद में अपना sabudana भी फ्राई करेंगे। हमें इस घी को निकालने की आवश्यकता नहीं है। यहाँ मैंने आधा कटोरी भीगा हुआ sabudana लिया है। इसे मैंने आधे घंटे पहले ही भिगोया है और बहुत कम पानी से इसे मैंने भिगोया था। तीन से चार बार अच्छे से धुलने के बाद इसे थोड़े से पानी में भिगोना है कि बस ये फूल जाए। अब देखिए sabudana है तो थोड़ा बहुत तो चिपकेगा ही। यहाँ पे इसमें हम आधा लीटर फुल फैट मिल्क मिलाएंगे। फुल फैट मिल्क मैं यहाँ पे इसलिए इस्तेमाल कर रही हूँ क्योंकि इससे बहुत ज़्यादा क्रीमी बनेगी, बहुत यमी बनेगी। और इसमें अभी मैंने कोई भी चीज़ नहीं एक्स्ट्रा ऐड की है, ना मैं ऐड करूँगी, जैसे कंडेंस मिल्क है या कोई भी खोया है या मिल्क पाउडर है, ऐसा कुछ भी इस्तेमाल नहीं करना है। इसलिए यहाँ पे फुल फैट मिल्क का इस्तेमाल किया है। जिस तरह जैसे जैसे ये रिड्यूस होगा उतना ही ज़्यादा ये थिक भी होगा और बहुत ही टेस्टी और क्रीमी टेक्सचर के साथ ये खीर बनकर तैयार हो जाएगी। इसे कंटिन्यू स्टर करना है, बिल्कुल भी रुकना नहीं है। सॉरी, मैंने शक्कर डालते हुए वीडियो बनाना मैं भूल गई थी। इसमें मैंने पाँच चम्मच, सिर्फ पाँच चम्मच शक्कर डाली है क्योंकि ये थिक होगी तो बहुत ज़्यादा मीठी हो जाएगी, इसलिए मैंने सिर्फ पाँच चम्मच शक्कर डाली है। आप मीठे अपने हिसाब से इस्तेमाल कर सकते हैं। गैस यहाँ पे मैंने बंद कर दी है। उसके बाद हम ऐड करेंगे dry fruits, क्योंकि हमारी खीर जो है बहुत ज़्यादा थिक हो चुकी है। अभी ये ठंडी होगी तो और जमेगी, फिर ये बहुत ज़्यादा जम जाएगी, इसलिए हमें इसी स्टेज पर गैस को ऑफ कर देना है। बस ये देखिए हमारी खीर बनकर तैयार है। अच्छी खासी थिक हो गई है, क्रीमी क्रीमी सी है, बहुत टेस्टी बनती है, बहुत मज़ेदार होती है। बहुत सिंपल तरीका है, सिर्फ तीन चार cheezo se बनकर ये तैयार हो गई है। अब हम इसे सर्व करते हैं। बहुत टेस्टी है, प्लीज़ इसे बनाइएगा, खाइएगा, एंजॉय कीजिएगा। मुझे यकीन है कि आप लोगों को बहुत पसंद आने वाली है ये। बहुत सिंपल सी रेसिपी है, बहुत मज़ेदार है। माता रानी की कृपा हम सब पर बनी रहे। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक, शेयर, subscribe कीजिएगा। वीडियो पे कमेंट ज़रूर दीजिएगा, अपने सुझाव ज़रूर बताइएगा, जैसा आपको लगे, कुछ भी सही या गलत, जैसा आपको सुझाव देना आप ज़रूर बताइएगा।
बने रहिएगा मेरे चैनल desimasalakhana के साथ। यहाँ पे मैंने अपनी थाली की रेसिपी आपको दिखाई है, थाली की सॉरी थाली की वीडियो दिखाई है। बहुत ही सिंपल सी थाली थी, sabudana ki kheer, sabudana के पापड़, sabudana की खिचड़ी, खीरा, दही और थोड़ी सी आलू की सब्ज़ी। Please do like, share and subscribe.